हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रोशन, 1441 Recipes में आपका स्वागत है। अगर आपके घर दाल खिचड़ी सुबह बनी हो और शाम को बची हो तो आपका वो खाना पसंद ना हो तो बची हुई खिचड़ी से किस तरह से टेस्टी नाश्ता बनता है वो आज हम देखेंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे आप ताज़ा बनी हुई खिचड़ी भी ले सकते हो और बची हुई खिचड़ी भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे खिचड़ी को एक बाउल में ले लेंगे। इसके जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं उसको हम चम्मच की मदद से मैश कर लेंगे। इस तरह से मैश करते जाना है और इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे जो घर में आसानी से अवेलेबल होती है। एक कप जितना गेहूं का आटा, एक कप ज्वार का आटा। आप ज्वार की आटे की जगह आप बाजरी का आटा भी यूज़ कर सकते हो। दो से तीन चम्मच जितना बेसन ऐड कर लेंगे। एक चम्मच जीरा ऐड कर लेंगे। टेस्ट के हिसाब से अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला आपके लिए ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हो। टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लेंगे। ये नाश्ता बहुत जल्द से बन जाता है और टेस्टी भी बनता है। दो चम्मच जितना धनिया जीरे पाउडर, एक चम्मच सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप थोड़ा ज़्यादा कर सकते हो या फिर कम भी कर सकते हो। अब हम दो से तीन चम्मच जितना दही ऐड कर लेंगे। आप दही की जगह छाछ भी यूज़ कर सकते हो। थोड़े कड़ी पत्ते, इसको हमने कट कर लिया है। एक चम्मच चीनी ऐड करेंगे। एक नींबू का रस ऐड कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें दो चम्मच तेल ऐड करेंगे।
फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो आसानी से मिक्स हो गया है। इसमें वेजिटेबल भी नहीं है तो फटाफट से मिक्स हो जाएगा। अब हम इस तरह से चेक कर लेंगे, हमारा बाइंडिंग आ रहा है, इसलिए हम पानी ऐड नहीं करेंगे। अगर आपका बाइंडिंग इस तरह से ना आए तो आप पानी ऐड कर सकते हो या फिर पानी की जगह छाछ भी ऐड कर सकते हो। इस तरह से हमारे सारे मुठिए बना के रेडी कर लेंगे। इस तरह से आपको जो शेप में पसंद हो वो शेप में आप बना के रेडी कर सकते हो। इस तरह से हम सारे मुठिए हम बना लेंगे। अब हमें ये मुठिए को स्टीम देना है तो स्टीम प्लेट लेंगे और स्टीम प्लेट में ये मुठिए रखते जाएंगे और दूसरी तरफ स्टीम कुकर गरम करने के लिए रख दिया है। हमने फटाफट से मुठिए बना के रेडी कर लिए हैं। कुछ टिक्कियाँ भी बनाई है, कुछ मुठिया बना के भी रेडी किया है। टिक्कियाँ जल्द से स्टीम हो जाएगी। अब हम स्टीम प्लेट को स्टीम कुकर में ऐड कर लेंगे। स्टीम कुकर गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। नाश्ते को 10 मिनट तक स्टीम देंगे कवर करके ऊपर से। 10 मिनट हो गई है, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गया है। अब हम ठंडा करने के लिए प्लेट को बाहर निकाल लेंगे। अब हम नाश्ते को अच्छे से कट कर लेंगे। इस तरह से हमें कट करना है। हल्का सा गर्म है, आप अपनी पसंद के शेप में कट कर सकते हो। अब हम नॉन स्टिक पैन लेंगे। पैन में 2 चम्मच तेल ऐड करेंगे। तेल गरम हो गया है। पैन में हम मुठिए को सेलो फ्राई करने वाले हैं। तेल गरम हो गया है। अब हम तेल में सरसों के दाने ऐड करेंगे। उसको हम चटकने देंगे। थोड़े ग्रीन लीव्स ऐड कर लेंगे और इसमें हम हमारा सारा nasta ऐड कर लेंगे और अच्छे से सेलो फ्राई कर लेंगे। हल्के हाथों से चलाना है और इसको हमें पैन में 2 से 3 मिनट तक पकाना है कवर करके। 2 से 3 मिनट हो गई है। अब हम इसको फिर से चलाएंगे। आप देख सकते हो थोड़ा सुनहरा हो गया है। ज़्यादा क्रिस्पी खाना पसंद हो तो आप थोड़ा ज़्यादा ड्राई कर सकते हो। मुठिए बन के रेडी हो गया है, सर्व कर लिया है। आप भी बची हुई दाल खिचड़ी से इस तरह से टेस्टी nasta बना सकते हो, सबको पसंद आएगा। हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।